दृश्य मिलर ग्रोव, मैसाचुसेट्स में खुलता है, जहां वैकल्पिक ईंधन शोधकर्ता डॉ. जेफ एकरले के तहखाने में कॉकरोच के संक्रमण को खत्म करने के लिए एक संहारक को नियुक्त किया जाता है। इस प्रक्रिया के दौरान संहारक डॉ. एकरले को कॉकरोचों की प्राचीन उत्पत्ति के बारे में व्याख्यान देता है, जो 350 मिलियन वर्ष पहले सिलुरियन काल से मिलती है। वह आगे कहते हैं कि तिलचट्टे दुनिया के हर कोने में पाए जा सकते हैं और उनकी 4000 से अधिक ज्ञात प्रजातियां मौजूद हैं। उनके अनुसार एक मादा कॉकरोच पाँच लाख से अधिक संतान पैदा कर सकती है। वह उन्हें निर्दोष प्राणी भी मानता है क्योंकि उन्हें विकिरण द्वारा नहीं मारा जा सकता है, लेकिन इंसानों के विपरीत उनमें संज्ञानात्मक क्षमताएं नहीं होती हैं। इसके अलावा संहारक डॉ. एकरले को अपने नए कीटनाशकों के बारे में बताता है, जो एक कवक की तरह काम करते हैं, जो न केवल संक्रमित तिलचट्टों को मारता है बल्कि इसके संपर्क में आने वाले हर दूसरे तिलचट्टों में भी वायरस पहुंचा देता है। फिर गृहस्वामी ऊपर चला जाता है और संहारक को अपना काम पूरा करने के लिए छोड़ देता है। काम करते समय आदमी की नज़र एक घमंडी कॉकरोच पर पड़ती है जो कीटनाशक का विरोध करता है। इस वजह से वह उसे जमीन पर गिरा देता है और पैरों के नीचे कुचलने लगता है। लेकिन जैसे ही वह इसे दबाता है, वह एनाफिलेक्सिस का शिकार होने लगता है। वह अपने दिल को पकड़ लेता है और एक दीवार से टकराकर गिर जाता है, जबकि तिलचट्टा उसके बूट के नीचे से सुरक्षित रूप से रेंगता हुआ बाहर निकल जाता है। थोड़ी देर बाद डॉ. एकरले वापस लौटे तो उन्होंने पाया कि संहारक का शरीर तिलचट्टों से ढका हुआ था। अगले दृश्य में हमारा परिचय फॉक्स मूल्डर नाम के एक एफबीआई विशेष एजेंट से होता है, जो हाल ही में यूएफओ देखे जाने की रिपोर्ट की जांच करने के लिए मिलर ग्रोव में दाखिल हुआ लगता है। वह अपनी कार को राजमार्ग के किनारे खींचता है और आकाश में तारों को देखता है। कुछ क्षण बाद उसे अपने सहकर्मी डाना स्कली का फोन आता है, जो एक मेडिकल डॉक्टर है। उनकी बातचीत जल्द ही फ्रैस नाम के स्थानीय गश्ती शेरिफ द्वारा बाधित हो जाती है, जो वहां रहने के उनके उद्देश्य पर सवाल उठाता है। उसकी पहचान जानने पर फ्रैस ने उसे शहर में हुए तिलचट्टों के हमलों की एक श्रृंखला के बारे में बताया। कुछ ही समय बाद शेरिफ को डॉ. एकरले के आवास पर हमले के बारे में जानकारी मिलती है और फॉक्स भी उसके साथ वहां जाता है। आगमन पर फॉक्स कली को कॉकरोचों के कारण हुई रहस्यमय मौतों के बारे में रिपोर्ट करने के लिए बुलाता है, लेकिन वह उसे एक मानक वैज्ञानिक स्पष्टीकरण देती है कि कई लोगों को कॉकरोचों से एलर्जी होती है और वे एनाफिलेक्टिक सदमे से मर सकते हैं। शहर में कहीं और तीन किशोरों का एक समूह बियर पीने और गर्म खाद से उत्पन्न।
धुएं को सांस लेने में व्यस्त है। इस बीच उनमें से एक को अपनी कलाई पर खुले घाव में एक कॉकरोच रेंगते हुए दिखाई देता है, जिससे वह घबरा जाता है। कीड़े को हटाने की बेताब कोशिश में वह रेजर से अपनी त्वचा को काटने का सहारा लेता है। दुर्भाग्यवश गलती से उसकी एक धमनी टूट गई और घातक रक्तस्राव के कारण उसकी मृत्यु हो गई। कुछ ही समय बाद फॉक्स घटनास्थल पर पहुंचता है और घटना की रिपोर्ट करने के लिए एक बार फिर स्कली से संपर्क करता है। इसके बारे में सुनने के बाद वह बताती है कि यह संभवतः दवा प्रेरित भ्रम संबंधी पैरासाइटोसिस का मामला है, एक ऐसी स्थिति जिसमें काल्पनिक दृष्टि शामिल होती है। हालांकि इस बार फॉक्स को फर्नीचर के एक टुकड़े के नीचे एक कॉकरोच दिखाई देता है, जिससे साबित होता है कि यह भ्रम नहीं था। जब वह आगे के विश्लेषण के लिए इसे पकड़ने का प्रयास करता है तो कीट उसके हाथ में बिखर जाता है और इस प्रक्रिया में तेज टुकड़ों से उसकी उंगलियां कट जाती है। इससे उसे विश्वास हो गया कि कीट वास्तव में एक धातु पदार्थ से बना है। इसके बाद फॉक्स अस्पताल में अपने घायल हाथ के लिए चिकित्सा सहायता चाहता है। जबकि डॉक्टर खुद को वॉशरूम जाने के लिए मना करता है, शेरिफ फ्रैस ने फॉक्स को बताया कि सरकार यूएसडीए की आड़ में पास की सुविधा में हत्यारे तिलचट्टे का प्रजनन कर रही है। थोड़ी देर बाद डॉक्टर एक बाथरूम स्टॉल में मृत पाया गया। शरीर शुरू में तिलचट्टों से ढका हुआ था जो जल्द ही गायब हो जाता है, इससे पहले कि कोई उन्हें देख सके। जब फॉक्स ने स्कली को इसकी सूचना दी तो उसने मौत का कारण मस्तिष्क धमनी विस्फार बताया जो आक्रामक शौच के कारण हुआ था। तभी फॉक्स और फ्रैस को बाथरूम के सिंक पर एक मरा हुआ कॉकरोच दिखाई देता है। जैसे ही वह उसे पकड़ने के लिए आगे बढ़ता है, कॉकरोच अचानक जीवित हो जाता है और नाली से नीचे भाग जाता है। उस रात बाद में फॉक्स शेरिफ फ्रैस द्वारा उल्लिखित गुप्त सरकारी सुविधा की जांच करने जाता है। अंदर जाने से पहले वह और स्कली फोन पर तिलचट्टों के अजीब व्यवहार पर चर्चा करते हैं। स्कली ने एक परिकल्पना का प्रस्ताव रखा कि तिलचट्टे एक आक्रामक प्रजाति हो सकते हैं। सुविधा में प्रवेश करने पर फॉक्स जल्द ही कई तिलचट्टों से घिरा हुआ है, लेकिन शुक्र है कि वे हानिरहित हैं। तभी उसका सामना कृषि विभाग के एक शोधकर्ता डॉक्टर बाम्बी बेरेनबाम से होता है, जो कीट नियंत्रण के अधिक प्रभावी तरीके विकसित करने के लिए कॉकरोच का अध्ययन कर रहे हैं। अपना परिचय देने के बाद डॉ बैम्बी ने कीड़ों में अपनी रुचि व्यक्त की और यहाँ तक कि यह भी माना कि कुछ यूएफओ वास्तव में विद्युत चार्ज वायु क्षेत्रों के माध्यम से उड़ने वाले कीड़ों के झुंड हैं। एक संक्षिप्त बातचीत के बाद फॉक्स अपने होटल के कमरे में वापस लौटता है और डॉ बाम्बी से एकत्रित जानकारी को रिले करने के लिए स्कली से संपर्क करता है। जैसे जैसे वे बातचीत करते जाते हैं, वह स्वीकार करता है कि उसे कीड़ों से सख्त नफरत है। स्कली का मानना है कि ज्यादातर लोग कीड़ों से डरते हैं, लेकिन फॉक्स स्पष्ट करते हैं कि उनकी भावना डर नहीं बल्कि गहरी नापसंदगी है। वह अपने बचपन का एक पुराना अनुभव साझा करते हुए बताते हैं कि कैसे जब उन्होंने अपने शरीर पर एक कीड़ा देखा तो उनकी चीख निकल गई। उनकी बातचीत के बीच में फॉक्स को एक चीख सुनाई देती है जो उसे हॉल के नीचे एक कमरे में जाने के लिए प्रेरित करती है। यह हानिकारक कॉकरोचों के कारण होटल के अतिथि की एक और मौत है। शव की पूरी तरह से जांच करने पर फॉक्स ने अनुमान लगाया कि उस आदमी की मौत डर के कारण हुई। जब स्कली को एक और मौत के बारे में पता चलता है तो वह आश्चर्यचकित हो जाती है कि क्या हो रहा है और आगे की जांच के लिए खुद वहां जाने का फैसला करती है। इसके बाद मुल्डर होटल के कमरे से डॉ बाम्बी की रिसर्च लैब में एक कॉकरोच लाता है। माइक्रोस्कोप से इसकी जांच करने पर डॉक्टर को लगता है कि यह कीट यांत्रिक हो सकता है। उनका दावा है कि उन्होंने ऐसे कीड़े केवल विज्ञान पत्रिकाओं में ही देखे हैं। इसके अलावा वह उसे डॉ अलेक्जेंडर इवानोव नामक एक कृत्रिम बुद्धिमत्ता शोधकर्ता के बारे में बताती है, जो ऐसे रोबोट डिजाइन करता है जो कीड़ों की तरह दिखते और व्यवहार करते हैं। इस जानकारी के साथ फॉक्स रहस्यमय तिलचट्टों के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करने की उम्मीद में डॉक्टर इवानोव की अनुसंधान सुविधा का दौरा करता है। वहां पहुंचने पर व्हीलचेयर पर बैठे डॉ इवानोव ने उन्हें अपने रोबोटिक कार्यों के बारे में जानकारी दी। उनका दावा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में उनके सहयोगियों ने दशकों तक एक स्वायत्त रोबोट बनाने का प्रयास किया है, लेकिन मशीनों को मानव जैसा दिमाग देने में सक्षम नहीं होने के कारण वे असफल रहे हैं। डॉक्टर के अनुसार मानव मस्तिष्क बहुत जटिल और कंप्यूटेशन है, लेकिन कीड़े केवल प्रतिक्रिया करते हैं। वह उसे आगे बताता है कि वह कीड़ों को रोबोट अपने मॉडल के रूप में उपयोग करता है, न केवल डिजाइन में बल्कि उन्हें सबसे सरल कंप्यूटर प्रोग्राम देकर। फिर दोनों इस संभावना पर चर्चा करते हैं कि अलौकिक बुद्धिमत्ता अन्य ग्रहों का अध्ययन करने के लिए रोबोटिक जांच भेज सकती है। जैसे ही उनकी बातचीत आगे बढ़ती है, फॉक्स उसे धातु के रोच पैर दिखाता है और उसे इसका विस्तार से निरीक्षण करने के लिए कहता है। माइक्रोस्कोप के माध्यम से इसे देखने पर डॉ इवानोव अवाक रह गए। उन्होंने फॉक्स को सूचित किया कि प्रौद्योगिकी के लिहाज से यह नमूना उनके द्वारा अब तक देखी गई किसी भी चीज से काफी बेहतर है और यह उनकी समझ से परे है। दूसरी ओर स्कली शहर में आता है।
और एक सुविधा स्टोर में जाता है, लेकिन वहां निवासियों को तिलचट्टों से घबराए हुए पाता है। हर कोई आपूर्ति और एंटीरोच स्प्रे के लिए संघर्ष करता नजर आ रहा है। तभी झगड़ते हुए दो संरक्षक चॉकलेट कैंडीज के एक प्रदर्शन को तोड़ देते हैं और चॉकलेट बॉल्स को पूरे फर्श पर बिखेर देते हैं। दुकान पर जाने वाले लोग उन्हें अधिक तिलचट्टे समझने की गलती करते हैं, जिससे वे घबरा जाते हैं और वे घबराकर घटनास्थल से भाग जाते हैं। इस बीच फॉक्स डॉक्टर इवानोव की अनुसंधान सुविधा से बाहर निकलते समय दालान में एक और तिलचट्टा पकड़ता है और उसे डॉ बाम्बी के पास लाता है, लेकिन इसकी जांच करने पर वह इस निष्कर्ष पर पहुंची कि यह एक सामान्य दिखने वाला कॉकरोच है और इसका जननांग भी सामान्य है। उनकी चर्चा के बीच में फॉक्स को स्कली का फोन आता है, जिसे पता चला है कि डॉ एकरले ईंधन के वैकल्पिक स्रोत के रूप में खाद से प्राप्त मीथेन गैस पर शोध कर रहे थे। उनका यह भी दावा है कि वह देश के बाहर से पशुओं के गोबर के नमूने आयात कर रहे थे। यह मानते हुए कि तिलचट्टे गोबर खाने वाले हैं, उसे संदेह है कि उनमें से कुछ को गलती से कुछ नमूनों में भेज दिया गया होगा। परिणामस्वरूप पूरे शहर में तिलचट्टे फैलने लगे। यह सुनकर फॉक्स ने अनुमान लगाया कि तिलचट्टे वास्तव में अलौकिक रोबोटिक जांच है। उनका मानना है कि वे तकनीकी रूप से इतने उन्नत हैं कि खाद का उपभोग करके मीथेन ईंधन उत्पन्न कर सकते हैं, एक प्रचुर ऊर्जा संसाधन जो पहले से ही कुछ विदेशी ग्रह द्वारा शोषण किया गया है, जो गोबर पैदा करने वाले प्राणियों से भरा हुआ है। इसके बाद फॉक्स डॉक्टर बाम्बी के साथ डॉ एकरले से उनकी शोध सुविधा में मिलने जाता है। जब वे स्थान पर पहुंचते हैं तो फॉक्स उसे कार के अंदर रहने का निर्देश देता है जब तक कि वह यह सुनिश्चित नहीं कर लेता कि कार अंदर सुरक्षित है। जैसे ही वह सुविधा में प्रवेश करता है, उसे कुछ शोध सामग्री मिलती है। कई तिलचट्टे खाद खा रहे हैं। इसे देखते हुए डॉ एकरले, जो अब उन्मादी और विक्षिप्त अवस्था में आ गया है, उसकी ओर एक गोली चलाता है। फॉक्स उसे रोकने की कोशिश करता है, यह बताते हुए कि वह पूरी सुविधा को उड़ा सकता है क्योंकि मीथेन गैस अत्यधिक ज्वलनशील है। हालांकि अब इन तिलचट्टों से बचने की असफल कोशिश कर रहे डॉ एकरले को लगता है कि वे उनका पीछा कर रहे हैं, जिसके कारण वह उत्तेजित रहते हैं। अपनी बातचीत के बीच में उन्होंने कॉकरोचों को अजीब सी आवाजें निकालते हुए सुना। फॉक्स फिर उसे उन तिलचट्टों के बारे में बताता है जो अपने ऊपरी वक्ष में छिद्रों के माध्यम से हवा फेंककर फुफकारते हैं।
उनका सुझाव है कि वे उन्हें मारने के बजाय आगे के अध्ययन के लिए उन्हें पकड़ लें। डॉ. एकरले का मानना है कि उनका दिमाग खराब हो गया है, लेकिन फॉक्स ने यह कहकर उन्हें सांत्वना देने की कोशिश की कि उनका दिन बहुत तनावपूर्ण था, जिससे उनकी स्पष्ट रूप से सोचने की क्षमता प्रभावित हुई है। हालाँकि इससे उसे केवल यह लगता है कि फॉक्स किसी तरह कॉकरोच हो सकता है, इसलिए वह उस पर अपनी बंदूक खींच लेता है। इस बीच स्कली घटनास्थल पर पहुँचती है, लेकिन वह डॉ. बाम्बी से मिलकर ज्यादा खुश नहीं दिखती। वह फॉक्स की तलाश में सुविधा में प्रवेश करने के लिए आगे बढ़ती है और उसे कॉल करती है। जब फॉक्स का फोन बजता है तो डॉ. एकरले का मानना है कि वह बाकी असामान्य तिलचट्टों की तरह स्वर बना रहा है। परिणामस्वरूप वह फॉक्स पर गोली चलाता है और उसकी गोलियों से मीथेन गैस वाले पाइप फट जाते हैं और उनमें आग लग जाती है। आसन्न खतरे को भांपते हुए एफबीआई एजेंट सुविधा से बाहर भागते हैं और अपनी कार के पीछे छिपने में कामयाब होते हैं। इससे ठीक एक क्षण पहले की कार में विस्फोट हो जाता है और डॉ. एकरले अभी भी अंदर हैं। एजेंटों को कोई नुकसान नहीं हुआ है, लेकिन वे विनोदपूर्वक खाद में ढके हुए हैं। इस घटना के बाद पुलिस इलाके को खाली कराने के लिए पहुंचती है। शेरिफ फ्रैस एजेंटों को शहर की दहशत के कारण होने वाली कई अन्य घटनाओं, आग और कार दुर्घटनाओं के बारे में सूचित करता है। कुछ ही समय बाद डॉ. इवानोव भी विस्फोट स्थल पर पहुँचते हैं और फॉक्स से उन्हें रोबोट्रोच नमूने उधार देने का अनुरोध करते हैं, जो उन्होंने उन्हें पहले दिखाए थे। वहाँ उनकी मुलाकात डॉ. बाम्बी से होती है, जिनकी रुचियाँ उनके जैसी ही है। फिर दोनों एक दूसरे के साथ कीड़ों और रोबोटों में अपनी रुचियों पर चर्चा करते हुए चले जाते हैं। जैसे ही एफबीआई एजेंट उन्हें जाते हुए देखते हैं, स्कली इस संभावना पर मजाक करते हैं कि दो डॉक्टरों की भावी संतानों के पास रोबोट्रोच के रहस्य का समाधान हो सकता है। उस रात बाद में फॉक्स ने मामले पर अपनी रिपोर्ट संकलित की, यह सोचते हुए कि मानवता पृथ्वी पर कीट जैसे रोबोट की उपस्थिति पर कैसे प्रतिक्रिया करेगी। वह इस संभावना पर भी विचार करते हैं कि अगला विकासवादी कदम भावनाओं से रहित एक प्रजाति होगी जो केवल अपने पर्यावरण पर प्रतिक्रिया करेगी। टाइप करते समय फॉक्स को अपनी खाने की प्लेट पर एक विशाल गुफा वाला कॉकरोच मिलता है और वह तुरंत उसे एक एक्सफाइल से कुचल देता है।